हाय एवरीवन, आज की रेसिपी इंस्टेंट एंड क्विक है। आप इजीली 10 से 15 मिनट में इस रेसिपी को बना सकते हैं। ये ब्रेकफास्ट बनाने के लिए लेफ्ट ओवर राइस लेना है एक कप। अब इस राइस को पीसना है, उसके लिए इस राइस को जार में डालेंगे। साथ में एक हरी मिर्ची काट के डालेंगे और एक इंची अदरक का टुकड़ा। अब इन सबको पीस लेंगे। राइस को पीसते टाइम हमने पानी का बिल्कुल भी यूज नहीं किया है। इस राइस को एक बड़े बॉल में ट्रांसफ़र कर लेना है। अब इसमें डालना है एक मीडियम साइज़ का उबला हुआ आलू। साथ में डालेंगे one and half spoon rice flour, जिसे चावल का आटा कहते हैं। अब इस नाश्ते को चटपटा बनाएँगे, उसके लिए बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। साथ में ही डालेंगे नमक और थोड़ा सा हल्दी पाउडर। साथ में ही एक चम्मच धनिया पाउडर डालेंगे। अब इस नाश्ते को और ज़्यादा टेस्टी बनाने के लिए मैं यहाँ पे दो चम्मच हल्दीराम भुजिया डाल रही हूँ। यदि आप प्याज खाते हैं तो आप इसमें प्याज भी डाल सकते हैं। अब इन सारी चीज़ों को मिक्स कर देंगे इस तरह से। अब ये मिक्स हो गया है, डो की फॉर्म में आ गया है। अब इसे बनाने के लिए हाथ में थोड़ा सा तेल लगाएँगे। तेल लगा के हाथ चिकना कर लेंगे। चिकना करने से बिल्कुल भी हाथ में चिपकता नहीं है। और एक छोटे साइज़ का लोई बनाएँगे और इस तरह से गोल करेंगे। आप चाहे तो अपने पसंद का टिक्की के शेप में भी बना सकते हैं या फिर जो शेप पसंद है उस शेप में आप बना लें। आज मैं यहाँ पे इस तरह के शेप में बना रही हूँ। अब ये बन के रेडी हो गया। इसी तरह हम बाकी का भी बना के रेडी कर लेंगे। अब हमने सारे को बना के रेडी कर लिया। अब इसे हम सेक लेंगे। अब इसे सेकने के लिए एक पैन में थोड़ा सा तेल लगाना है और तेल लगा के पैन को ग्रीस कर लेना है। अब एक एक करके सारे पीस को पैन में इस तरह से डाल देना है और गैस का फ्लेम मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम में इसे सेकेंगे। अब एक साइड सिक चुका है, अब इसे हम एक बार पलट लेंगे। आप देख सकते हैं एक साइड हल्का हल्का गोल्डन हो गया। इसी तरह हम दोनों साइड से सेक लेंगे। अब हमने सारे को पलट लिया है। अब इसमें थोड़ा सा तेल डालेंगे और तेल डाल के सेकने के लिए छोड़ देंगे। अभी नाश्ता दोनों साइड सिक चुका है, काफ़ी कम तेल में बनके ये रेडी होता है। अब आप इस ब्रेकफास्ट को केचप या चटनी किसी के साथ भी खा सकते हैं। यदि आज की ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।